कई तबिठी desa अगर बात करेंगे कि अगर अपने मेटन्ड से इस किया है कोई भी अगर ऐसा कोई किया है कि तो दोस्त मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपने से किया हो कंपनी जो ओपन सोर्स हैं अगर आप किसी से भी करके जाते हो कंपनी को कोई प्राब्लम नहीं होती है बढ़ हाँ इंटर्वियू के टाइम पे थोड़ा सा वो पूछते हैं कि अगर आपने अवकिन कंपने चाहिए परोग्यांपल और आप पूछते हैं में किया तो आप आइटी में क्यों आना चाहते हो या मंलेव आपने क्यों किया या CCNP क्यों किया तो यह थोड़ा सा एक कोई पुष्चन में बनता है तो आपको करना क्या है कि जो आपके पास कुछ ऐसा solid point होना चाहिए उस उस point को cover करने के लिए मान लोग उसने company को internally कोई problem होती है बहुत सारे आज ऐसे candidate हैं जो mechanical से IT में कर रहे हैं software में कर रहे हैं या power होता है उसमें कर रहे हैं तो मतलब बहुत सारे ऐसे resource होते हैं जिससे आप कर सकते हो बट यह कोई जरूरी नहीं होता बिसिकली क्या है कि उनका काम होना चाहिए और interview के time आपको interview निकालना होगा बस इतना सा काम है बाकि यह matter नहीं करता है कि आपने अगर civil से कर लिया है तो आप IT में नहीं जा सकते हैं सकते हैं तो इस तरीके के कंपनी में कोई fundamental नहीं है कोई रूल नहीं है बस उस पॉइंट को आपको एक कवर करना पड़ेगा interview के time पे कि ऐसी ऐसी बात होगी तिस वज़ए से मैंने mechanical किया और मैं इसमें जाना चाहता हूँ और बहुत शैसे लोग हैं जो आद मेकेनिकल से करके सीचने पर जॉब कर रहे हैं इसको जॉब मिली थी तो इलक्टानिक्स से करके उसने हाडवन निटवरकिंग कर किया था सिसी एंट सर्वर पर काम कर रहा है मैंटर नहीं करता कि आपने बीटे किया कोई सा भी ग्रेजुएशन वह आपने किस फील में किया है आपको आता क्या है यह पॉइंट यह चीज़ें आपको आपे दिखानी पड़ती है तो वह हो जाता है कि आपने किसे किया है तो आप बेढ़क जाओ CCNA करो CCNP करो करो इस सॉफ्वेर में जाओ जिस बस मेरे दोस्त आज की वीडियो में इतना ही वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक से यह चैनल को सब्सक्राइब जरू करें मेरा नाम है शोबम मैं में तो अपने नेक्स वीडिए वीडियो में टेलना वे ग्रेज मोमेंट और लाइ अबद्सएं सब्सक्राइब जिसो मस्का में इहरा